Brought to you by My eleven Circle. Win second prize one crore. Download now.
Indian Premier League दो हज़ार तेईस के अपडेट लेकर मैं sana आपके सामने हाजिर हूं। शनिवार को ipl दो हज़ार तेईस का पहला डबल हेडर देखने को मिला। एक अप्रैल को पहला मुकाबला पंजाब किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच हुआ, जो बारिश से प्रभावित रहा, लेकिन जीत अंत में पंजाब की हुई। शाम के मैच में दिल्ली कैपिटल्स और लखनऊ सुपर जायंट्स की टीमें आमने सामने थी। इस मैच में जमकर रन बरसे। यहां लखनऊ ने जीत से सीजन में अपना खाता खोला। दोनों मैचों का हाल कैसा रहा आपको बताते हैं। लखनऊ में हुए मैच में फैंस के सामने छक्कों की बरसात हुई। लखनऊ ने दिल्ली के खिलाफ पहले बैटिंग करते हुए छह विकेट पर एक सौ तिरानवे रन बना दिए। कमाल की बात ये रही कि लखनऊ ने अपनी पारी में सिर्फ पांच चौके जमाए, लेकिन छक्के सोलह जड़े। मेजबान टीम के लिए वेस्टइंडीज के काइल मायर्स ने सिर्फ अड़तीस बॉल में तिहत्तर रन बना डाले। अपनी पारी में मायर्स ने सात छक्के उड़ाए। उनके अलावा निकोलस पूरन ने भी तीन सिक्स मारे। लखनऊ के कैप्टन के एल राहुल इस मैच में आठ ही रन बना पाए। बड़े स्कोर का दबाव दिल्ली टीम झेल नहीं पाई और कप्तान डेविड वार्नर के अलावा कोई भी प्लेयर लड़ता हुआ दिखाई नहीं दिया। Prithvi Shaw, Mitchell Marsh, Sarfaraz Khan fail हो गए और बिना ऋषभ पंत के उतरी दिल्ली को अपने पहले ही मैच में हार झेलनी पड़ी। लखनऊ के लिए बॉलिंग में मार्क वुड हीरो बनकर उभरे। वुड ने सिर्फ चौदह रन देकर पांच विकेट झटके। इसी परफॉर्मेंस की बदौलत लखनऊ पचास रन से मैच जीत गई और पॉइंट टेबल में टॉप पर पहुंची। शनिवार दोपहर के मैच की बात करें तो शिखर धवन की अगुवाई वाली पंजाब किंग्स ने डकवर्थ लुईस नियम की मदद से सात रनों से जीत दर्ज की। कोलकाता की टीम यहां अर्शदीप सिंह का तूफान नहीं झेल पाई, जिन्होंने सिर्फ उन्नीस रन देकर तीन विकेट झटके। पंजाब ने इस मैच में पहले बैटिंग करते हुए एक सौ इक्यानवे रन बनाए थे। पंजाब के लिए भानुका राजपक्षे ने पचास रनों की जबरदस्त पारी खेली, जबकि कप्तान शिखर धवन के बल्ले से भी चालीस रन निकले। जवाब में कोलकाता की टीम रनों के मामले में फिसड्डी साबित हुई और सोलह ओवर में सात विकेट पर एक सौ छियालीस रन बना पाई। लेकिन इसके बाद बारिश ने मैच आगे नहीं बढ़ने दिया। फिर डी एल एस नियम की मदद से मैच का नतीजा निकाला गया। नतीजा पंजाब के हक में गया और उसने सीजन की शुरुआत धमाकेदार जीत के साथ की। साढ़े अठारह करोड़ रुपए में बिकने वाले ipl इतिहास के सबसे महंगे प्लेयर सैम कुरेन ने इस मैच में अपना कमाल दिखाया। पंजाब किंग्स के लिए उन्होंने बल्ले से छब्बीस रन बनाए, जिसमें दो छक्के जड़े और बाद में एक विकेट भी निकाला। शनिवार का दिन तो फैंस के लिए हिट साबित हुआ और दो मजेदार मुकाबले देखने को मिले। रविवार को भी फैंस को डबल हेडर देखने को मिलेंगे, जिसमें पहले हैदराबाद और राजस्थान का मैच होगा। फिर शाम को विराट कोहली की बेंगलुरु और रोहित शर्मा की मुंबई इंडियंस आमने सामने होंगी। ipl दो हज़ार तेईस की हर अपडेट के लिए आप आज तक AI के साथ जुड़े रहिए।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए sports tak ऐप।